नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राकेश उपाध्याय है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो सिम यूज कर रहे हैं वो जियो का प्रीपेड है या पोस्टपेड है। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर इस पर एक बार अपनी उंगली ज़रूर टच कर दें। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्ले स्टोर खोलेंगे और माई जियो का ऐप डाउनलोड करेंगे। हो सकता है आपके पास पहले से इंस्टॉल हो। इंस्टॉल होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे। ओपन होने के बाद में ये आपको इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पर आपको माई जियो के ओपन पे एक बार क्लिक करनी है और यहाँ पे आप नीचे स्किप साइन इन पे आप क्लिक कीजिए। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए लेफ़्ट साइड में लिखा हुआ है रिचार्ज। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये जो सिम है वो जियो का प्रीपेड सिम है। अब मैं आपको बताता हूँ कि पोस्टपेड सिम में जब आप यूज करते हैं तो कैसे वो दिखाई देता है। ये देखिए, ये एक उसका स्क्रीनशॉट है जिसमें कि जियो का पोस्टपेड सिम डाला गया है। देखिए नीचे इस पर लिखा हुआ है व्यू बिल, इसका मतलब ये पोस्टपेड है। अब देखिए मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ प्रीपेड का। ये देखिए इसमें लिखा हुआ है रिचार्ज, इसका मतलब ये इसका प्रीपेड का बिल है। तो आप आसानी से जान सकते हैं कि आप जो सिम यूज कर रहे हैं वो प्रीपेड है या पोस्टपेड है। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया कि इकतीस दिसंबर के बाद अगर आपको पता नहीं है, आपने गलती से लाइन में लग के पोस्टपेड सिम ले लिया है और आपको पता नहीं है ये प्रीपेड है कि पोस्टपेड है, तो इकतीस दिसंबर के बाद कहीं ऐसा ना हो आपके पास बिल आ जाए और आपको पता ही ना पड़े। इकतीस दिसंबर तक तो कोई बिल नहीं आएगा इसका। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो दूसरों में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना।